पुर्र प्रधान मंत्री अटल बिहारी बाशपेई की आज दोसरी पोनेती थी हैं। उनकी याद में आज अटल समाधी कारकर्म रखा गया। आटल बिहारी बाशपेई को याद करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें सत्धाजली अर्पित की। प्रधान मंत्री ने एक ट्विट में लिखा है कि देश की प्रगती की दिशा में अटल बिहारी बाजपेई का अमूली योगदान हमिशा याद रहेगा राश्ट्रपती रामनाद कोविट ने भी सद्यव अटल इस्मर्ती स्थल पर उन्हें सद्धांजली अर्पित की है देखे एक खास वीडियो ब्युरो रिपोर्ट आई पिन हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूं गीत नया गाता हूं कि यह देश अटल जी के योगदान को कभी नहीं बुला सकता है उनके नेत्रुतों में हमने परमाणू शक्ति में भी देश का सर उपर दिया पार्टी नेता हो संसत सदस्य हो मंत्री हो या प्रधान मंत्री अटल जी ने प्रते एक भूमी कामे एक आधर्स को प्रतिष्ठित किया अटल जी के जीवन की सबसे बड़ी विश्था के रूप में बहुत सी कीजे कही जा सकती है और एक भी बात दूसरे से कम नहीं हो सकती है उनके भाषन की बड़ी चर्चा होती है लेकिन साइद भविश में कोई मनोवेज्ञानिक द्रस्ति से प्रिशच करने वाली व्यक्ति अगर उनकी बड़ी गहराई से अनालिसिस करेंगे तो जितनी ताकत उनके भाषन में थी साइद उससे कई गुनाब ताकत उनके मौन में थी वो जनसभा में भी दो-चार बाद के बोलने के बाद जो मौन हो जाते थे तो ये बड़ा गजब था कि लाखों की जन्दमेदी के आखरी व्यक्ति को भी उस मौन में से मैसेज मिल जाता था आज आतर जी को आधरांजली अर्पित करने का अवसर है मैं बेरी तरफ से आधर जी को आधरांजली देता हूँ झाल